छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में मंगलवार रात जमीनी विवाद के चलते परिवार में खूनी संघर्ष हो गया था। छोटे भाई ने अपने परिवार के साथ मिलकर बड़े भाई के परिवार पर तलवार, कुल्हाड़ी और रॉड से हमला कर दिया था। भाई और भाभी की हत्या कर दी थी। दो भतीजियां गंभीर रूप से घायल हो गई हैं। सूचना पर पहुंची सिविल लाइन पुलिस ने आरोपी, उसकी पत्नी और दो नाबालिग बेटियों को गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि विवाद सुबह से ही चल रहा था। इसको लेकर सकरी थाने में शिकायत की गई थी, पर पुलिस ने कोई कार्यवाही नहीं की। जरहा भाटा ओमनगर के बैदू गैरेज के पास रहने वाले दीपक गढ़ेवाल, उम्र 42 वर्ष, वो चार भाई थे। इसमें एक भाई ने शादी नहीं की, जबकि एक छोटे भाई की मौत हो चुकी है। दीपक अपनी पत्नी पुष्पा, बेटी हर्षिता व रोशनी गढ़ेवाल के साथ रहता था। पड़ोस में ही उसका सबसे छोटा भाई ओम प्रकाश गढ़ेवाल अपनी पत्नी संगीता गढ़ेवाल व दो नाबालिग बेटियों के साथ रहता है। परिवार के सकरी के ग्राम पांड में 7 एकड़ पैतृक जमीन है। इसे ही लेकर दोनों भाइयों के बीच विवाद चल रहा था। दीपक के छोटे भाई की पत्नी नीलम ने पुलिस को बताया कि मंगलवार सुबह उसके जेठ जेठानी अपने हिस्से के खेत में धान की बुआई करने के लिए पांड गए थे। वहां ओम प्रकाश पहले से ही गुंडों को लेकर पहुंचा था। उन लोगों ने जेठ जेठानी को दोपहर में ही खेत से भगा दिया था। वहां से लौटने के बाद जेठ दीपक अपनी पुष्पा के साथ सकरी थाने शिकायत करने पहुंचे थे। पुलिस ने उन्हें कार्यवाही का भरोसा दिलाया पर किया कुछ नहीं। इसके चलते वह घर लौट आए थे। नीलम ने पुलिस को बताया कि घर लौटते ही ओम प्रकाश, उसकी पत्नी संगीता व उनकी नाबालिग बेटियों ने विवाद करना शुरू कर दिया था। देखते ही देखते चारों ने मिलकर तलवार, कुल्हाड़ी और राड से हमला कर दिया। इस दौरान उन्होंने दीपक व पुष्पा की हत्या कर दी। वहीं उनकी दो बेटियां हर्षिता और रोशनी घायल हो गई हैं। उन्हें इलाज के लिए CIMS में भर्ती कराया गया है। नीलम ने बताया कि उसके पति की मौत हो चुकी है। उसके एक जेठ हैं और दीपक के ही परिवार के साथ रहते हैं। ओम प्रकाश अपने भाइयों की जमीन हड़पना चाहता था। जमीनी विवाद के चलते हुए इस खूनी संघर्ष में आरोपी ओम प्रकाश और उसकी पत्नी भी घायल हो गई हैं। पुलिस ने मामले में आरोपी ओम प्रकाश, संगीता व उनकी दो नाबालिग लड़कियों को गिरफ्तार कर लिया है।
थाना रिपोर्ट करने के बाद फिर घर आए। उसके बाद पहाड़ में है।
जमीन कहाँ है? उसी को लेकर झगड़ा हुआ है।
हाँ, वहीं पर गए थे पहले, वहाँ पे गुंडे लोग चार लोग ले गए वही, तो फिर आ गए घर। तो उसके बाद चार लोग गुंडे ले गए।
पक्षों के बीच में जमीन संबंधी विवाद को लेकर मारपीट हुई है। उसी में कुछ लोग आहत हुए हैं, जो यहाँ सिम्स में उपचार के लिए आए हुए हैं। उनका उपचार जारी है और विवेचना चल रही है इसकी।